अपने आप को बेफिजूल बातों की ओर नहीं लगाना। हमको अपना हमको अपना टाइम अपने हर रोज़ के जीवन में उन कामों में लगाना है जिसमें हमको कोई फ़ायदा है। टाइम वेस्ट करने वाले लोग नहीं बनना। अपने रोज़ के जीवन को सही तरीके से बांटो। अपने स्कूल कॉलेज के टाइमिंग को बांटना है, ठीक है, कहीं बाहर आना जाना भी है उसका भी एक लिमिट टाइम हो। टीवी वॉच करना उसका एक लिमिटेड टाइम हो, फ़ोन यूज़ करना उसका लिमिटेड टाइम हो, तब ही जाके आप समय बचा पाएंगे परमेश्वर के आ, साथ व्यतीत करने के लिए, प्रार्थना के लिए। अगर बे टाइम सारा कुछ करोगे, दिन ऐसे निकलता जाएगा, आपको खुद नहीं पता चलेगा कब आप अंधकार में फंस गए, अंधकार के रास्तों में चल पड़े और अंधकार के बोझ के नीचे दब गए। तो इसीलिए कह रहे हैं कि हृदय का ध्यान ऐसा बनाओ कि परमेश्वर को ग्रहण योग्य लगे। तो जब ध्यान लग जाएगा तो जीवन अपने आप ही बदलता नजर आएगा। फिर वो जो परमेश्वर के मुंह के जो वचन हैं ये माने जाएंगे, यानी कि हमारे मुंह के वचन जब ये बन जाएंगे तो अपने आप ही हमारे जीवन के अंदर वो उद्धार परमेश्वर का नजर आएगा, अपने आप ही वो बदलाव नजर आने लगेगा जो हम परमेश्वर से चाह रहे हैं।